बवन मालिक और स्कूल प्रशाशन के बीड चल रहे विवाद के चलते छेतर वासियों की जान सांसत में दिलिगेट गंज इलाके में स्थित राज के सुभाश मार्जमेक विद्दाले का भवन पूरी तरह से जरजर हो चुका है और कभी भी गिर सकता है बारिश के मौसम में इस भवन के गिरने के हाला ज्यादा बने हुए है छेतर वासियों ने मीडिया के समक्ष अपनी पीडा का इजार करते हुए बताया कि भवन के नीचे पाताल तोड़ पानी का स्त्रोथ है जो कई-कई दिन तक ट्यूब वेल चलाने पर भी खाली नहीं होता ना तो स्कूल प्रशाशन ना ही नगर निगम और ना ही जिला प्रशाशन इस ओर कोई ध्यान दे रहा है सक्री गलियों में यदि भवन धराशाई हुआ तो बड़ी जंधन की हानी हो सकती है वर्षों से भवन मालिक और स्कूल प्रशाशन के बीच अदालत में विवात लंबित है जिस पर कोई निर्णे नहीं होने से यहां के चेत्रवासी मुजीबत में है करीबन 10-12 पूट पानी बरावा है जिस्टे हमारे मकानों को नुक्सान हो रहा है यह सुवास इसकोल देली गेट पर इसकूल गंज में इसकीथ है लेकिन काफी परशाशन को भी काफी सूच न जेनी निगम को परिशाशन निगम ने एक बार मोटर भी वेजी ती है करीबन 12 गंटे मोटर चलने के बाद भी पानी नहीं टूटा इसका उत्ता का उत्तार पानी भरावा है लेकिन आज हमारे मकानों को आज पडोशियों को सारों को नुक्सान हो रहा है जिससे हम लोगों को खत्रा पैदा हो गया है जरजर रवस्ता में है और इसको पूरू में इसको जरजर रवस्ता का नोटीज भी दिया हुआ लेकिन परिशाशिन दौरा कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा इसके उपर शेत्रवासियों में काफी आक्रोश पैदा हो रखा इसमें अब क्या चाते हो आप इसका इसका समाधान किया जाए पानी का मल्वा हमने काफी मल्वा बरवाया लेकिन कोई सुलूशन नहीं निकला उसका बारिश के मौसिन में बहुत बहेंकर नुक्सान हमारे मकानों को कलने कोई हाथ्चा हो गया था उसके उलिए प्रिशाशिन जुम्मेदार हो गा चेत्रवासियों ने बताई कि स्कूल भवन के आसपास 15-20 मकानों को खत्रा पैदा हो रखा है कर निकम और जिला प्रिशाशन से 15-4 कर भवन को मरमत कराने या फिर गिराने की अपिल की गई लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही लगता है हास्ते के बाद ही प्रिशाशन जागेगा सुबास महादे में के विद्याले जिसका पीछे का एक छेतर है उसके नीचे एक बेस्पेंट है होल बनावा है उसके अंदर जमीन से पानी रिष्ट के आता है जो उसकूल परशाशन और नगर निगम को ने कई बार सूजना दी है कि इस पानी की समश्याओं को दूर करे औ पर किसी भी परशाशन ने ना उसकूल परशाशन ने इसके और किसी ने ध्यान दी दिया उसके बाद में हमने जो इनका कोई कहते हैं कि केस चल रहा है हमारा केस चल रहा है किसी बहुनमानिक से भी अब उसके पर भी कोई एक्शन ना लेके उसके बाद में में आप खडोश ताकि यह मलवा जो डाल रहे हैं और गंदिकी जो डाल रहे हैं यह बंदो चेत्रवासियों को बहुत ज्यादा नुकसान है क्योंकि जो पानी बरावा है आस-पास के मकानों में शीले पैदा और यह पानी उपर तक च्छतु आगे तक उपर तक बढ़ रहा है इससे मकान कभी अगलnin यहां कि इसकी स्कुल से जुड़े में और उस बेश्पेंट से जुड़े में उस से ये पानी ओंध उन घरो तक जय रहा है और बहुत नुक्सान झाल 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 झाल